गुड इवनिंग एवरीबॉडी, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज की इस स्पेशल क्लास में, जहां पर आप सभी लोगों के लिए एक ऐसी जबरदस्त इंफॉर्मेशन, एक ऐसा जबरदस्त सेट लेकर आया हूं जहां पर आपको बहुत सारी ग्रामर, वोकैबुलरी और रीडिंग पार्ट की इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। ये वीडियो आज कराने का मोटो ये था कि आज आ रहा है दोस्तों SSC का नोटिफिकेशन, SSC CGL का नोटिफिकेशन, राइट। और एक सेकंड थोड़ा सा रुक जाइए। और my dear students, जैसा कि आप सब जानते हो, नोटिफिकेशन आ रहा है तो बच्चों की प्रिपरेशन वैसे ही शुरू होगी। सो, कुछ बच्चों की प्रिपरेशन पहले से 50 मार्क्स के पेपर को लेकर हो सकता है english में 20 तक पहले से ही हो, 30 तक पहले से हो, 10 तक पहले से हो, 5 ही हो या 40 पहले से ही हो। सो, यहां पर आपकी प्रिपरेशन का लेवल क्या है ये पहले आप जांच लें और फिर अपनी प्रिपरेशन शुरू करें। मैंने अभी 5 बजे वाले वीडियो में मैंने कैसे सीजीएल की प्रिपरेशन करनी है उस पर एक स्ट्रेटजी वीडियो बनाया और प्लस 30 क्वेश्चंस प्रैक्टिस भी कराया उसमें, लगभग एक घंटे एक घंटे 14 मिनट की वो क्लास रही है, उसको जरूर देख लीजिएगा आप लोग वाईफाई स्टडी यूट्यूब चैनल पे। और दूसरा आप यहाँ पे अभी आप देखने वाले हो पूरा का पूरा एक पेपर सॉल्व करेंगे आप मेरे साथ, ठीक है। चलो भाई शेयर कर दो जल्दी से, सारे लोग मिलके जल्दी वीडियो को। बहुत सारी बात करेंगे, बहुत कुछ यहाँ पे कवर किया जाएगा दोस्तों, बहुत सारी चीजें आप यहाँ पे सीखने वाले। शेयर कर दीजिए जल्दी से जितना फास्ट आप कर सकते हैं। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले जो पहली बार क्लास में हो, मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि रेगुलर होने वाली क्लासेस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इतनी क्लासेस हर रोज होती हैं। study guide पे 9 बजे एक क्लास डेली हो रही है दोस्तों, मंडे टू सैटरडे, संडे को छोड़ के। बेसिक से पूरा पढ़ना है तो Subscription ले लीजिए, नया बैच शुरू हुआ है दोस्तों। SANDEEP12 कोड लगाना है आपको कोर्स लेने के लिए Unacademy लर्नर ऐप पर। चलो भाइयों शुरू करते हैं फिर आज की ये क्लास। देखो मैंने अभी आपको क्या बताया, आज के सेशन का टॉपिक क्या है कि अपनी प्रिपरेशन का लेवल जांच लें। मतलब सीजीएल में जो पेपर पूछा जाएगा मैं आज वो ऐसा कुछ डिस्कस करने वाला हूं और आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करके देखें कितने सही कितने गलत आपके होते हैं। इसके लिए मैं ये मतलब मेन मोटो आज के सेशन का यही है, ठीक है। ओके थैंक यू बच्चों, thank you thank you thank you. आ जाओ शुरू करते हैं। सो, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। क्वेश्चन कहता है it is reason to suppose that people go into this business in search of fame. यही कारण है टू सपोज, मान लो कि पीपल जो है इस बिजनेस में जाते in search of fame, fame के तलाश में, यानी कि प्रसिद्ध होने के तलाश में इस पर्टिकुलर बिजनेस में जाते हो। बिजनेस कुछ भी हो सकता है। अभी सेंटेंस को देखो शुरू से पढ़ेंगे, आप बताओ एरर क्या है इसमें, आप खोज के जल्दी से कमेंट में लिख दो, मैं एक्सप्लेन करना शुरू करता हूं। मैंने शुरू किया सेंटेंस it से, जब मैंने इट लिखा, इट के बाद एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है, एपोस्ट्रोफी एस का मतलब इज हो गया यहां पे, it is. फिर इसके बाद लिखा हुआ है R E A S O N, ये रीजन पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक नाउन है। यहां पर सिंगुलर लिखा हुआ है, ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन।
मेरे प्यारे साथियों, हमेशा एक नियम याद रखिएगा कि अगर सिंगुलर काउंटेबल नाउन कहीं पर इस्तेमाल हो रहा है तो उसके साथ आर्टिकल ए या एन जो भी वहां पे जरूरत हो वो आपको जरूर लगाना चाहिए। आप देखो यहां पर कि इट इज जो रीजन लिखा हुआ है ये केवल इट इज रीजन नहीं बल्कि होना चाहिए it is a reason, it is a reason to suppose. यह एक कारण है टू सपोज, सपोज करने का। तो आपकी जो एरर है वो आपके ऑप्शन फर्स्ट में है, जहां पर रीजन के पहले आर्टिकल का इस्तेमाल किया जाएगा। मेरा एक सवाल और है, चलो ठीक है आपने एरर खोज ली, आपने एरर खोज ली कि इट इज रीजन नहीं होना चाहिए, इट इज आ रीजन होना चाहिए, ठीक है, ओके ओके, ये पहला चीज आपने खोज लिया, ठीक है। मेरा आपसे एक सवाल है, अगर मैं इसी सेंटेंस में आर्टिकल ना लगाऊं, मैं आर्टिकल ए ना लिखूं, मुझे आर्टिकल ए ना लिखना पड़े, तब इस सेंटेंस के इस हिस्से को कैसे सही बनाया जा सकता है? अगर मैं आर्टिकल ना लगाऊं, जैसा कि अभी आपने देखा बिना आर्टिकल के गलत माना जाएगा, आर्टिकल लिखना पड़ेगा। अगर आर्टिकल ना लगाया जाए, जो आ रीजन है वो आ लिखा ही ना जाए यहां पे, मैं किसी और तरीके से इसको सही करने की कोशिश करूं तो मैं और क्या कर सकता हूं? दिमाग लगाइए, आंसर अपने आप मिलेगा। आपने देखा इट लिखा है, इज लिखा है, इसके बाद अगर आप नाउन लिखोगे तो आपको आर्टिकल लगाना ही पड़ेगा। और क्या लिखा जा सकता है कि आर्टिकल नहीं लगे? दो चीजें और लिखी जा सकती है अगर आपको आर्टिकल नहीं लगाना है तो। ये मैं दो चीजें क्या कही है उसको तीन चीजें कह लीजिए। क्या क्या आपने ये क्या लिखा हुआ है, इज, इज के बाद इज यानी कि verb to be, is am are was were, पांच वर्ब्स आती हैं। इसके बाद आप मेन वर्ब लिख सकते हो आईएनजी फॉर्म की या तो थर्ड फॉर्म की, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस। दूसरा आप is am are was were के बाद आप टू प्लस वी वन भी लिखते हो, जैसे he is to go there, she is to work for her, ऐसे करके। तो मतलब आप इसके बाद टू प्लस वी वन लिख सकते हो। और तीसरा है साथियों, तीसरा है आप इनके बाद एडजेक्टिव लिख सकते हो। इन तीनों गेम में आप एक चीज ध्यान से समझ लो कि आपके पास तो रीजन वर्ड है। अगर मैं रीजन वर्ड का बोलूं कि चलो मेन वर्ब बनाओ इनका, हाँ, ताकि हम इन कंस्ट्रक्शंस में डाल सकें, तो रीजन का मेन वर्ब की कोई भी फॉर्म नहीं बन सकती है दोस्तों, क्योंकि रीजन एक नाउन है, इसकी कोई भी फॉर्म नहीं बन सकती। लेकिन रीजन का एडजेक्टिव बन सकता है। रीजन का एडजेक्टिव फॉर्म होता है रीजनेबल। तो आप यहां पर it is reasonable to suppose, मतलब आप रीजनेबल एक शब्द बन सकता है जो इससे मिलता जुलता है। एक तो होता है रीजनेबल प्राइस, जिसका मतलब होता है उचित, जैसे रीजनेबल प्राइस मतलब उचित दाम। लेकिन हम यहां पर अगर रीजनेबल शब्द डालते हैं तब भी इसके सही होने के चांसेस है कि it is reasonable to suppose, ऐसा मानना रीजनेबल है।
Are you getting? तो हमारा रीजनेबल एडजेक्टिव हो जाएगा और इट सब्जेक्ट इज वर्ब के बाद एडजेक्टिव तो इस्तेमाल होता ही होता है। तो मेरे भाइयों फिर भी ये सही हो जाएगा। तो कहने का मतलब आपके पास दो विकल्प है, या तो आप रीजनेबल लिख दे, कोई आर्टिकल नहीं लगाना, रीजन हटाओ रीजनेबल लगा दो, या तो जो रीजन लिखा है उसके पहले आर्टिकल आ लिख दे तो भी सही हो जाएगा दोस्तों। ये दो तरीके से आप सही कर सकते हैं। बढ़िया लगा, मजा आया, थम्स अप दीजिएगा अगर ये डीप एक्सप्लेनेशन आपको अच्छी लगी है, बढ़िया लगा है, इसको थम्स अप दीजिए और वायरल कर दीजिए हर बंदे के पास, हर एक स्टूडेंट के पास इस वीडियो के लिंक को। सवाल नंबर दूसरा, फटाफट चलो, पहले आप कर लो, मैं आपको टाइम देता हूं, पहले आप ट्राई करो, फिर मैं तो हूं ही, सारे क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा, बहुत डीप में एक्सप्लेन करूंगा एक एक क्वेश्चन को, स्पीड से बच्चों। कम ऑन एवरीबॉडी क्विकली। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों, शाबाश, वेल ट्राई, वेल ट्राई, बहुत अच्छे। देखो मैं आपको बताता हूं, ध्यान से कमेंट कर तो करते जाओ यार। देखो समझो, क्वेश्चन है it is comprising a vast and ever changing store house of information and determination. आप यहां पे, सॉरी, इंफॉर्मेशन एंड एंटरटेनमेंट, आप देखो यहां पे आपका सेंटेंस है इट इज कंप्राइजिंग। कंप्राइज का मतलब होता है कोई चीज को किसी चीज में शामिल किया हुआ होना, ठीक है ना, शामिल किया हुआ होना, कंप्राइज, कंसिस्ट, कुछ वैसे ही। तो माय डियर स्टूडेंट्स अगर आप देखो यहाँ पे इज कंप्राइजिंग शब्द ये कहता है कि ये प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस है। And let me tell you, आपके ये सेंटेंस को पढ़ने से ऐसा नहीं लग रहा है कि कोई एक्शन की बात हो रही जो प्रेजेंट में कंटिन्यू हो। इट्स अ जनरल स्टेटमेंट जो हमेशा हो सकता है, हमेशा के लिए हो सकता है। तो इट इज कंप्राइजिंग क्या चीज, एक vast and ever changing store house of information and entertainment. ये एक जनरल, जनरल रूटीन टाइप का बात हो रहा है, तो इस कंप्राइजिंग बोलने के बजाय प्रेजेंट इंडेफिनिट बनाओ। इट सिंगुलर है, कंप्राइजेस लिख दो, इज हटा के, इज कंप्राइजिंग हटा के कंप्राइजेस लिख दो, कंप्राइजेस। सो यहां पे आपका आंसर ये होगा बिकॉज वर्ब कंप्राइज, और ये इवन कॉन्टिन्यूअस में यूज भी नहीं कर सकते हैं इस वर्ब को, जो इज कंप्राइजिंग है हम इसको कॉन्टिन्यूअस में यूज भी नहीं कर सकते, तो वो गलत है, उसको सही कर लीजिए। यहां पे होना चाहिए कंप्राइजेस। आई बात समझ में?
ओके विकास भाई, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगी प्रिपरेशन, बिल्कुल टेंशन ना लीजिए, मेहनत करने को तैयार रहिए, बाकी क्लासेस में आइए रोज, ठीक है, english में सुधार हो जाएगा, चिंता मत कीजिए, पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी। चलो तो दूसरे का आंसर आपके सामने है option number A. Let's have question number third. कीजिए दोस्तों फटाफट, फिल इन द ब्लैंक का सवाल है, स्पीड से, टाइम सब। देखो क्वेश्चन क्या है हमारा, ओ कहां गया, थर्ड पे आओ। ये the young teacher, young teacher जो है लैक्ड, लैक्ड मतलब कमी रही उनमें, क्या करने के लिए, फिर ब्लैंक लिखा in front of his class, यानी अपने क्लास के सामने जो यंग टीचर हैं उनमें कमी रही है क्या देने की। अब एक टीचर अपने स्टूडेंट को क्या दे सकता है, चार ऑप्शंस दिए हुए, assurance, talent, endurance and disposition. So let me tell you, यहां पर जो आपका ऑप्शन नंबर अश्योरेंस है, अश्योरेंस का मतलब होता है एक प्रकार का पॉजिटिव अश्योरेंस देना कि हाँ ठीक है, yes you, you guys can do it, you guys can do it, something like that. तो द यंग टीचर लैक्ड, उस यंग टीचर में कमी रही है इसी चीज की in front of his class. बाकी ऑप्शंस की बात करें तो टैलेंट की, young teacher lacked talent in front of his class, यानी अपनी क्लास के सामने टैलेंट की उनमें कमी रही। तो क्लास के सामने टैलेंट की कमी, ये थोड़ा सा लिंक नहीं हो पा रही बात, कुछ छूटा छूटा सा लग रहा है। क्लास के सामने तो क्या हो सकता है, टीचर की स्पीच, और उस स्पीच में थोड़ा डिटर्मिनेशन वाली बात, एश्योरेंस वाली बात की कमी नजर आई, तो वो चांसेस बढ़ रहे हैं। इंड्योरेंस, डिस्पोजिशन भी थोड़ा नहीं होंगे। देखो हमारा सही जवाब यहाँ पे एश्योरेंस है, a positive declaration intended to give confidence, confidence भरने के लिए बच्चों में यही चीज की कमी रही क्योंकि टीचर वाज यंग, राइट। फिर उसके बाद बाकी ऑप्शंस यहां पर लिखे हुए हैं कि इंड्योरेंस नहीं होगा, इसकी कुछ और ही मीनिंग है दोस्तों, और आपको जो चाहिए उसका आंसर ऑप्शन ए। Let's have fourth question. चलो फटाफट आंसर करते चलो सारे लोग जल्दी से, क्विकली। बहुत सिंपल है, trust me, this is, this is a very easiest question दोस्तों, जवाब दीजिए फटाफट। टाइम सब प्यार। क्वेश्चन कहता है ही सून फाउंड, ही ने जल्दी ही पाया, फिर ब्लैंक लिख दिया आपने, in conflict with his opponents, किसी कॉन्फ्लिक्ट में, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब होता है विवाद में, तो किसी विवाद में पाया विद हिज अपोनेंट्स, अपने विरोधियों के साथ।
तो ही ने पाया किसको? अपने विरोधियों के साथ कॉन्फ्लिक्ट में किसको पाया? खुद को, खुद को। तो जो सब्जेक्ट होता है जब आप उसके लिए रिफ्लेक्सिव लिखते हैं तो ही के लिए हिमसेल्फ ही तो लिखेंगे। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, he soon found himself in conflict with his opponents. ही ने सून पाया खुद को क्या? कॉन्फ्लिक्ट में। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो गया, यहाँ पे ये होना चाहिए। नेक्स्ट पे आई दोस्तों, दिस इज फ्यूटाइल। आपको सिनोनिम बतानी है, फ्यूटाइल का करेक्ट वर्ड क्या होगा, सिनोनिम क्या होगा? क्विकली स्पीड से, स्पीड से बच्चों स्टार्ट करेंगे, फाउंडेशन बैच भी स्टार्ट करेंगे बच्चों। नोटिफिकेशन आज आने दीजिए, कल संडे है, प्लानिंग हो जाएगी और हो सकेगा तो परसों से या मन, मतलब मंडे या परसों मंडे से या तो ट्यूसडे से शुरू कर देंगे हम, ठीक है जी। हाँ, कुछ बढ़िया बढ़िया प्लान कर रहे हैं हम, पूरा का पूरा शेड्यूल बना हुआ है आज, हालाँकि तो आप लोगों के लिए मंडे या ट्यूसडे से उसको हम लोग लागू कर देने वाले हैं आपके लिए। सब याद कराएँगे, वो कैप भी याद कराएँगे, चिंता मत करो। गाइस फ्यूटाइल का मतलब होता है निष्फल, निष्फल मतलब व्यर्थ का है, कुछ उसका रिजल्ट नहीं निकला, तो सिसिफियन वर्ड यूज किया जाता है उसके लिए। सिनोनिम में सिसिफियन वर्ड है। वहीं पर ओमिनस का मतलब अशुभ होता है। अशुभ सब समझ रहे हैं ना, कहते हैं अरे जो है ये खा के जाओ, दही खा के जाओ तो शुभ होगा, खाली बाल्टी सामने लेके कोई चला जाता है कुछ काम के लिए जा रहे हो तो अशुभ होता है, बिल्ली रास्ता काट दे तो अशुभ होता है, चप्पल उल्टी पड़ी हो घर में तो अशुभ होता है, ये अशुभ, दैट इज ओमिनस। फिर है वैक्सिंग। वैक्सिंग मतलब जो अप्रिय है, जो आपको पसंद ना आए, जो थोड़ी सी इरिटेटिंग सी लगे, उसको हम वैक्सिंग कहते हैं। और फर्टाइल मतलब कोई चीज जो उपजाऊ होती है, जैसे कोई लैंड है जहां पे आप बीज डालते हो और वहां पे फसल पैदा होती, तो वो लैंड कैसी है, फर्टाइल है। फर्टाइल का उल्टा पता है क्या होता है? जहां पर पैदा ही ना हो उसको हम कहते हैं barren, B A double R E N. इसका मतलब होता है दोस्तों बंजर, यहां पर कुछ पैदा ही नहीं होता। हम एरिड भी कह सकते हैं, हम स्टेराइल भी कह सकते हैं, है ना, अनप्रोडक्टिव भी कह सकते हैं। ये सारे शब्दों का एक ही मतलब है, दैट इज क्या, बंजर। और आपका जो फर्टाइल था उसका मतलब उपजाऊ है, यानी वो चीज पूरा वहां पे चीजें पैदा हो रही है। हम ड्राई भी कह सकते हैं, ये सब इसके अपोजिट में आते हैं फर्टाइल के। चलो नेक्स्ट पे प्रेग्नेबल, इसका भी सिनोनिम बताइए। Invisible, prominent, vulnerable and incredible. इसका आंसर दीजिए फटाफट सारे बच्चे, स्पीड से बच्चों आंसर दीजिए।
क्विकली प्रेग्नेबल का सिनोनिम आपको बताना है। मेरे क्लास टाइमिंग इस चैनल पे तो अभी 9 पीएम है, बट मेरे बच्चों मैं आपको बता दूँ, इस पर अब अगली क्लास जो होगी वो मंडे को होगी, कल तो संडे है। मंडे से मैं इसी चैनल पे 9 एएम शुरू कर रहा हूं। अब रात में क्लास ना करके हम लोग सुबह शुरू करेंगे। मैंने देखा है बहुत सारे बच्चों ने मुझे एक चीज कमेंट किया कि सर हम लोग का डेटा रात तक शाम तक आते आते खत्म हो जाता है, डेढ़ जीबी डेटा होता है, तो सर कभी क्लास कर पाते कभी नहीं कर पाते हैं, फिर अगले दिन देखते हैं रिकॉर्डेड। थोड़ा सा मुझे लगा कि हाँ बात वो सही कह रहे हैं। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इस क्लास को, मतलब जो क्लास हमारी 9 पीएम पे होती है, अब हम लोग रात की क्लास ना करके हम लोग दिन में करेंगे। 9 बजे से शुरू होगी अब आपकी क्लास रोज। तो पहली क्लास हम लोग यूट्यूब पर करेंगे, वो भी इसी चैनल पे, ठीक है। और मैं बहुत सारे शॉर्ट वीडियोस डाल दूंगा इस चैनल पे, अब इस महीने से मजा आ जाएगा आप सबको, बड़े ट्रिकी छोटे छोटे वीडियोस, 2 मिनट 5 मिनट वाले इस टाइप के, ठीक। चलो शुरू से पढ़ाऊंगा जी, सारे बच्चों को शुरू से ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो प्रेग्नेबल गाइस, प्रेग्नेबल के चार ऑप्शंस में सिनोनिम आपको चुनना है। प्रेग्नेबल मीन्स होता है भेद्य, जिसको भेद किया जा सकता है। तो वल्नरेबल ऑब्वियसली इसका सिनोनिम है। प्रोमिनेंट प्रसिद्ध होता है जो, इनक्रेडिबल आश्चर्यजनक, वाओ इनक्रेडिबल, एंड इनविजिबल अदृश्य, जो चीज दिखाई ही ना दे, विजन में ना आए, वो इनविजन यानी इनविजिबल है। एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस का सवाल है, लेट अस विजिट देयर, आओ वहां विजिट करें, let us visit there. So my dear students, इस पर्टिकुलर सेंटेंस का आपको पैसिव वॉइस बनाना है। लेट अस विजिट देयर, आओ वहां विजिट करें। You guys have 20 seconds to answer the question, hurry up. Let us visit there, speed से। 9 एम मंडे से स्टार्ट है, मंडे से, मंडे से मतलब परसों से शुरू है। परसों से मेरी क्लास सुबह 9 बजे मिलेगी, रात को 9 बजे कोई क्लास भी नहीं करेंगे हम लोग, अगर करेंगे भी तो कुछ रिकॉर्डेड वगैरह डालेंगे, लाइव नहीं करेंगे, ठीक। परसों से ये क्लास 9 पीएम की जगह 9 एएम होगी। लगा भी है मेरा एक क्लास, देख लीजिए, मंडे से लगा भी है मेरी ये क्लास, जी हाँ, मॉर्निंग 9 एएम। देखो लेट अस विजिट देयर, इसका पैसिव वॉइस बनाना है, तो आपको याद होगा लेट अस विजिट देयर का that we should they should करके हम सेंटेंस बना लेते हैं यहाँ पे। गाइस आंसर है option number B, it is suggested that we should visit there is the right answer, right. हम यहाँ पर वी को प्रेफरेंस में इसलिए ले लेते हैं क्योंकि यहाँ पे अस लिखा हुआ है और अस का सब्जेक्टिव we होता है। <clears throat> बाकी अगर अस वी वाला ऑप्शन में होता ही नहीं तो हम दे को चुन लेते, बट हमारे पास ऑप्शन में वी है तो हम वी वाले को चुन लेते हैं, दे वाले को छोड़ देते हैं। सो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर यही हो जाता है। नेक्स्ट पे आ जाओ दोस्तों, दिस इज इंटेम्परेट। इंटेम्परेट का अपोजिट मीनिंग चुनना है।
चार ऑप्शंस हैं, मॉडरेट, रैंगलर, एसिडुअस एंड प्रिटेंशियस। बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस हैं। ये वर्ड्स एकदम चुन चुन के डाले हैं मैंने ऑप्शंस में। इंटेम्परेट का आपको बताना है अपोजिट मीनिंग, एंटोनिम क्या होगा इंटेम्परेट का। मेरे प्यारे बच्चों, इंटेम्परेट का अपोजिट है option number A, that is moderate. Guys यहां पे इंटेम्परेट उसको कहते हैं जो बेलगाम होता है, और बेलगाम को उल्टा है मॉडरेट, यानी कि वो सीमित है, लिमिट में है, बेलगाम नहीं है बेलगाम घोड़े की तरह। रेंगलर उसको कहेंगे जो लड़ाका है, हमेशा लड़ता जुड़ लड़ता बढ़ता रहता है। एसिडुअस बहुत ही हार्ड वर्किंग जो होते हैं उन्हें कहते हैं। एंड प्रिटेंशियस वो है जो हमेशा दूसरों के साथ छल कपट करने को तैयार होता है, उसको कपटी कहते हैं, दैट इज प्रिटेंशियस। ठीक है, तो ये हो गए आपके सारे ऑप्शंस। अगला है एट्रोफी। अपोजिट मीनिंग आपको बतानी है। एट्रोफी के ऑप्शंस हैं admire, enmity, strengthen and betray. Come on everybody, answer please, answer please बच्चों, जल्दी बताओ बच्चों, जल्दी बताओ। टाइम सब। एट्रोफी का मतलब है अपक्षय करना, यानी कि कोई चीज का कमजोर करना, नुकसान करना। तो इसका उल्टा हो गया कि उसको स्ट्रेंथन करना, उसे मजबूत बनाना। ठीक है, वहीं एडमायर मतलब प्रशंसा करना, तारीफ करना। एनमिटी मीन शत्रुता किसी से बना के रखना, हेट्रेड या शत्रुता। एंड बिट्रे मतलब किसी से विश्वासघात करना। ठीक है, ये हो गया। अगला क्वेश्चन है डायरेक्ट इनडायरेक्ट पे। The captain said to the new soldier, bring me this file. ये सेंटेंस का आपको इनडायरेक्ट स्पीच बनाना है। अपने रिपोर्टिंग वर्ब को रिपोर्टेड स्पीच से कनेक्ट कीजिए किसी पर्टिकुलर कंजंक्शन का यूज करते हुए। चार ऑप्शंस हैं, फटाफट पहले आप ट्राई कर लीजिए। स्पीड से, स्पीड से बच्चों, स्पीड से, स्पीड से। टाइम सब। अरे बच्चों, the captain said to the new soldier, आपकी रिपोर्टिंग वो पास्ट में है, हालांकि इधर कोई टेंस का लोचा ही नहीं है, बस ये ब्रिंग मी दिस फाइल, ये ब्रिंग मेन ऑफ की फर्स्ट फॉर्म से है, टू लगा के जोड़ना है, me first person according to captain आपको हिम लिख देना है, दिस का दैट कर देना है, फाइल का फाइल कर देना है, बस ये होना चाहिए। यानी to bring him that file, to bring him that file हो सकता है पहला ऑप्शन हो।
दूसरा है to bring him that file, हो सकता है दूसरा ऑप्शन हो। To bring him that file हो सकता है तीसरा ऑप्शन हो। To bring him that file कहा किसने किससे? कैप्टन ने न्यू सोल्जर से कहा। तो एक कैप्टन नए सोल्जर को क्या करेगा दोस्तों? एक कैप्टन नए सोल्जर को आदेश देगा, ऑर्डर देगा। तो आपको अपनी रिपोर्टिंग वर्ब को केवल चेंज करना था, सुधारना था, इसलिए चुना जाएगा यहाँ पे option number D, that is order. Are you getting my point? Option number D will be chosen guys, और वो होगा हमारा ऑर्डर, यानी कैप्टन है, न्यू सोल्जर्स है, तो उस न्यू सोल्जर है उसको क्या देगा? आदेश देगा, कमांड देगा ना, कमांड। तो कमांडेड, अब कमांडेड ऑप्शन में नहीं है तो कमांडेड के लिए हमने यहाँ पे ऑर्डर उसकी जगह पे डाला है। नेक्स्ट है point the finger at. Point करना फिंगर को एट किसी जगह पे, जैसे मैंने ये फिंगर को पॉइंट कर दिया तो ये बन गया गोला, मैंने ये फिंगर को पॉइंट कर दिया तो ये बन गया। तो मैंने फिंगर को पॉइंट करना किसी चीज पर। चार ऑप्शन है, टारगेट समवन, किसी को टारगेट करना, ब्लेम समवन इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली किसी को ब्लेम करना, ब्लेम समवन डायरेक्टली या टू इंडिकेट समथिंग। चार ऑप्शंस आपके पास हैं। आंसर है सी, ब्लेम समवन डायरेक्टली, क्योंकि आप सीधा पॉइंट कर रहे हो फिंगर किसी पे ऐसे करके, तो फिंगर आपने पॉइंट कर दी, that means आप उसे ब्लेम कर रहे हो, और फिंगर पॉइंट है तो सीधा डायरेक्टली कर रहे हो, it means blaming someone directly. Correct answer option C. Next है हार्ट स्किप्स अ बीट। अब किसी इंसान का हार्ट है, दिल है, ये धड़कता है, है ना, लगातार धड़कता है दोस्तों, लड़क लगातार धड़कता है, धड़क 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 करता रहता है, लगातार धड़कता है। लेकिन अगर किसी का हार्ट स्किप करे कुछ बीट्स को, बीच में धड़के फिर ना धड़के, फिर धड़के फिर ना धड़के, फिर धड़के फिर ना धड़के, तो इसका क्या मतलब है? Miss an opportunity, anxious about something, excited about something, jealous of something. चार ऑप्शन है। दिल धड़कना स्किप करता तो इसका मतलब है एक्साइटेड अबाउट समथिंग, यानी when you are excessively nervous और excited about something, your heart is set to skip a beat. तो आपका हार्ट जो है बहुत तेजी से मतलब कूदी मारता है, क्योंकि आप बहुत एक्साइटेड हो तो आपका, आपका हार्ट जो है कूदी मारेगा भाई साहब, स्किप हो जाएगा कुछ ना कुछ बीट्स उसकी। अगला क्वेश्चन है इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंस का, improve the bracketed part of the sentence. Landlords indeed are responsible for losses arising out of their negligence, यानी कि लैंडलॉर्ड वास्तव में जिम्मेदार होते हैं कुछ नुकसान के जो उनकी नेग्लिजेंस की वजह से, उनकी लापरवाही की वजह से आद हो जाते हैं, है ना, कुछ नुकसान जो उनकी लापरवाही की वजह से अराइज हो जाते हैं, पैदा हो जाते हैं, जनरेट हो जाते हैं। चार ऑप्शन है, arise and out of, arising out of, arising out of या no improvement. And the correct answer will be option D.
Because the given statement was already correct. No improvement required. Given phrase is correct. Arising out of का मतलब जनरेट होना। तो वो जो जनरेट हो जाती हैं किसकी वजह से? उनके नेग्लिजेंस की वजह से। नेग्लिजेंस का मतलब होता है लापरवाही। ठीक, नेग्लिजेंट होता तो लापरवाह, नेग्लिजेंस है तो लापरवाही। He begged her to reconsider, उसने उनसे प्रार्थना करी पुनः कंसीडर करने की, किंतु she would not, वो नहीं मानी। ठीक है, अब आपको इसका क्वेश्चन टैग बताना है। आपका आपका ब्रैकेट में है would she, she would not, ये यहाँ का हिस्सा है, वहाँ लिखा हुआ है वुड she. चार ऑप्शंस है, जो भी आपको लगता है आप बताइए कौन सा आंसर हो सकता है। और बहुत आसान है क्वेश्चन टैग ये, स्पीड से। शाबाश, करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है यार। आपको किस पार्ट का बनाना है? He begged her to consider, he ने बेग किया उसे कंसीडर करने का, तो आपको उसका क्वेश्चन टैग बनाना है ना इस हिस्से का। तो आप बेग्ड से निकालिए ना मेन वर्ब, हेल्पिंग वर्ब did, और वहाँ पर ही बस इसी को पलट के नेगेटिव कर दीजिए, वो है आपका डिडंट ही। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। हमने यहाँ का बना के ब्रैकेट में डाला और यही था बच्चे को फंसाने के लिए काफी। एग्जामिनर ऐसे खेलेगा आपके साथ। 15 पे आइए दोस्तों, इसमें आपको सब्स्टिट्यूशन बताना है। वन वर्ड क्या होगा? अ रिमार्क और स्टेटमेंट, कोई रिमार्क या statement, specially one with a moral content, उसे क्या कहते हैं? This is dilettante, platitude, conventicide, conventicle और सुपरसिलियस। कौन सा सही जवाब है? हाँ, एक रिमार्क या statement specially one with a moral content के साथ जो होता है, उस रिमार्क या स्टेटमेंट को क्या कहते हैं? जो मोरालिटी को दर्शाए, जिसमें मोरल वैल्यू छिपी हुई हो, उस स्टेटमेंट को हम क्या कहेंगे? इन चार ऑप्शंस में से कोई एक आंसर दीजिए फटाफट। क्या बात है यार, बहुत अच्छे जवाब है ऑप्शन बी दोस्तों, that is platitude, a remark और statement specially one with a moral content. वहीं पर डिलेटेंट का मतलब है a person with an amateur interest in the art. Conventicle मतलब एक सीक्रेट और अनलॉफुल रिलीजियस मीटिंग, और supercilious means behaving और looking as though one thinks one is superior to others, जो अपने आप को दूसरों से ज्यादा आगे समझता है, इस इंसान को हम सुपरसिलियस, हिंदी में घमंडी कहते हैं, तो उसको घमंडी कहते हैं। सुपरसिलियस मीन्स घमंडी होता है।
अगला क्वेश्चन भी सब्स्टिट्यूशन पर है। इंटेंडेड फॉर और likely to be understood by only a small number of people, है ना, likely to be understood by only a small number of people, small number of people के द्वारा ही जो चीज अंडरस्टूड है उसे क्या कहेंगे? इरोटिक कहेंगे, एसोटेरिक कहेंगे, पॉइग्नेंट कहेंगे या एग्जॉटिक कहेंगे? चार ऑप्शन है, फटाफट कमेंट में बताते चलिए। सभी लोगों के आंसर जल्दी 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 से जितना फास्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छे बेटा रश्मि, बहुत अच्छे बेटा, very good, keep it up बच्चा। Okay, so correct answer will be option B, that is esoteric. ईश्वर की ट्रिक कैसी है जी? तो गाइस यहाँ पे है इंटेंडेड फॉर अ लाइकली फॉर और likely to be understood by only a small number of people, only a small number of people, तो वो चीज एसोटेरिक हो जाएगी। एसोटेरिक का मतलब हो गया जो चीज समझ से बाहर है मेजॉरिटी के, मतलब छिपी हुई है रहस्य की बात उसको। Poignant means evoking a keen sense of sadness or regret. Exotic means originating in or characteristic of a distinct foreign country. और इरोटिक मतलब relating to or tending to arouse sexual desire or excitement. ये हुए आपके बाकी सारे ऑप्शंस। अगले पे आते हैं दोस्तों, अब हम इसमें फाइंड करेंगे करेक्टली स्पेल्ड वर्ड। आप बताओ इसमें से करेक्ट स्पेलिंग किसकी है? पहला वर्ड, दूसरा वर्ड, तीसरा वर्ड या चौथा वर्ड? करेक्टली स्पेल्ड बताना है। करेक्ट स्पेलिंग एक है, गलत तीन है। बताइए कौन सी स्पेलिंग करेक्ट है? स्पीड से। बहुत बढ़िया, शाबाश गाइस। ऑप्शन सी विंडिकेट की स्पेलिंग सही थी यार, अपराध मुक्त करना किसी को, उसे हम कहते हैं विंडिकेट। बाकी गलत स्पेलिंग का सही स्पेलिंग ये लिखा है, दिस इज डेप्रिकेट मतलब विरोध करना, एक्यूमुलेट जमा करना, फैब्रिकेट मतलब बनाना, किसी चीज का निर्माण करना, उसे फैब्रिकेट कहते हैं। तो ये बाकी ऑप्शंस हैं। और ये बच्चों देखो, मैं चाहे कोई भी वो कैप का क्वेश्चन बनाऊं, ये मत सोचिए कि अरे ये तो ऑप्शन है तो उसको नहीं पढ़ना। ये सब एक एक शब्द इंपॉर्टेंट है यार, ये सब सोना है, सोना, वो कैप सोना है, ये सभी वर्ल्ड है ये, है ना। फैब्रिकेट, ये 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 सभी कभी सिनोनिम में, कभी एंटोनिम, कभी मिसस्पेल्ड, कभी करेक्टली, ये सब इंपॉर्टेंट, कभी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन सब जगह पूछे जाते हैं। ये हर एक ऑप्शन का एक एक वर्ड, मैंने वर्ड भी इजी नहीं रखे, मतलब वर्ड भी मैं चुन चुन के लिख डालता हूं ताकि बच्चे एक क्वेश्चन में चार वोकैब उनको मिले। सिनोनिम, सिनोनिम एंटोनिम में पांच वर्ड्स मिले, एक सिंगल क्वेश्चन पांच वर्ड्स। अगर सिनोनिम के दो क्वेश्चन डाल दिए तो दस वर्ड्स उसको मिल गए। तो इसलिए ये आपको तैयार करना है ऑप्शंस भी, ये ध्यान रखना, ये मत सोचना कि ऑप्शंस पढ़ने ही नहीं है। नेक्स्ट पे आइए, select the correctly spelled word, इसमें भी आपको सही स्पेलिंग चुननी है। बताइए, बहुत आसान है, जल्दी से। बहुत अच्छे दोस्तों, ऑप्शन ए यार, अभी अभी तो पढ़ाया था सुपरसिलियस, सुपर स्पेलिंग यही है, पहले सुपर लिख लीजिए, फिर C I C L I L O U S, supercilious. कितना आसान है ना ये स्पेलिंग है। अभिमानपूर्ण, घमंडी, अभी यही कराया था। कैवलियर ये स्पेलिंग है, अभिमानपूर्ण, सही स्पेलिंग यहां लिखी है, डबल एल नहीं होता, एल सिंगल होता है। रॉकस आर ए यू होता है, वहां गलत हो गया। Capricious C A P R I C I O U S होता है, कैप्रिशियस फुर्तीला। ये हुए आपके सारे ऑप्शंस, ठीक। अट्ठारह हो गए। उन्नीसवां सवाल जो है बताइए, उन्नीसवां सवाल अरेंजमेंट है दोस्तों, लगाइए दिमाग, क्या हो सकता है आंसर स्पीड से। रश्मि राजपूत, जितेंद्र, विपिन, नेहा, पूजा, चिराग, आकांक्षी, नीलेश, प्रगति, फटाफट सारे बच्चे। चलिए अपना अपना आंसर दीजिए सभी लोग, जिसको जो ऑप्शन लगता है सही है। आइए शुरू करते हैं। देखो ध्यान से पढ़ो, यहां पे सभी लोग यहां पे फोकस करो एकदम, ठीक है बच्चों। हो गया, हो गया। देखो ए है, डी है, बी है, सी है, सारे ऑप्शंस तो आप लोगों ने दे दिए, बचा ही क्या है, कुछ ही बच्चों ने आंसर किए हैं, वो भी सारे ऑप्शंस बता दिए आप लोगों ने। चलो शुरू करते हैं। हमारा ए पार्ट कहता है कि India will have the world's largest footprint, यानी इंडिया के पास होगा पूरी दुनिया का लार्जेस्ट फुटप्रिंट होगा, ठीक है। As a benchmark of good developers offering customers sustainable lifestyle. कुछ मजा नहीं आया। Green building become a buzzword several years ago, chances हैं। The green building revolution, the green building revolution, the green building revolution, the green building revolution has taken the country by storm with prediction that देखो सबसे पहली बात, ये जो दैट लिख दिया आपने यहां पे ना, आप इसके बाद कुछ ना कुछ आपको सब्जेक्ट और वर्ब लिखना पड़ेगा। सिचुएशन समझो, क्योंकि ये अधूरा है, है ना। By storm with prediction that, और फिर आपको वो लाइन आगे लिख के पूरी करनी है। तो आपका जो डी वाला पार्ट है ये लास्ट नहीं हो सकता, इसके बाद कुछ और चाहिए, और इसके बाद वो चाहिए जिसमें सब्जेक्ट है और वर्ब है। आप जिसमें डी लास्ट में है पहले तो उनको साइड कर दो, ये दोनों में डी लास्ट में है तो आप इसको साइड कर दो और इसको साइड कर दो, अधूरा है ये। अब आपका फर्स्ट पार्ट या तो सी है या तो डी है। फर्स्ट पार्ट या तो सी है या तो डी है। सी में कहता है ग्रीन बिल्डिंग बिकेम हो गई एक बज़वर्ड सेवरल इयर्स एगो, एक ये बात है। द ग्रीन बिल्डिंग रेवोल्यूशन, आप यहां पे द ग्रीन बिल्डिंग रेवोल्यूशन जो आप कह रहे हैं has taken the country by storm with prediction, ये इंट्रो जैसा नहीं लग रहा। ग्रीन बिल्डिंग का इंट्रो किसमें है? इसमें है। तो बस आप सी वाले पार्ट को फर्स्ट मान लो और ये आपके है ऑप्शन नंबर बी में, तो बस आपका बी आंसर हो गया इसका। ठीक कर लो ऐसे, कुछ ना कुछ हिंट खोजा करो यार, ठीक है बच्चों, कुछ ना कुछ हिंट खोजा करो, कुछ ना कुछ ऐसे ही पॉइंट खोजा करो जिससे कहीं से भी आगे पीछे बीच में का कुछ भी पार्ट देखकर आप एलिमिनेट करो कुछ ऑप्शंस को, चीजें आसान हो जाएगी। फिफ्टी फिफ्टी कर दिया, दो एलिमिनेट, दो में से एक को चुन लिए। चलो अगला बताओ, लगाओ दिमाग इसमें। ये आपको होमवर्क में दे रहा हूं, चलो एक करा दिया, ये होमवर्क में दे रहा हूं, ये आपको खुद से करना है, ठीक है बच्चों। स्क्रीनशॉट ले लो, मैं अगले पांच सेकंड बाद दो सेकंड के लिए आंसर इस पे दिखा देता हूं, आप आराम से आंसर फिर देख लेना बाद में, अभी मत देखना। स्क्रीनशॉट ले लो सभी लोग, ठीक है, हो गया। अब मैं आंसर शो करने जा रहा हूं, आप लोग अभी मत देखना, बाद में देख लेना वीडियो में, ठीक है, अभी मत देखना, नहीं तो फिर पता ही चल जाएगा, फिर कोई मतलब नहीं। चलो अब ये आया आपके सामने क्लोज टेस्ट। क्लोज टेस्ट पे मैं क्या करूंगा, एक अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, अभी इसको नहीं करा सकते बिकॉज जब तक क्लोज टेस्ट करने के तरीके आप नहीं सीखोगे, वोकेबलरी पे काम नहीं होगा, तब तक क्लोज टेस्ट आपकी तरफ से हर बच्चा सही सही कर लेगा, उम्मीद नहीं रखता इसका। मैं आपको सिखा दूंगा अगले कुछ महीनों के अंदर, इस चीज का वादा करता हूं, ठीक है। तो क्लोज टेस्ट इसको हम कभी अलग से कर लेंगे, है बहुत आसान, कितने सिंपल सिंपल से ऑप्शंस दे रखे हैं, देख रहे हो, है बहुत आसान, करना बहुत आसान है, लेकिन तरीके पहले हम बात करेंगे, क्लोज टेस्ट पर एक अलग ही वीडियो बनाएंगे, ठीक। चलो तो ये रहा दोस्तों आज के सेशन, पूरे 20 क्वेश्चंस में से 19 हम लोगों ने यहाँ पे करे हैं। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा लाइक करके शेयर कीजिए। ये वाली क्लास मंडे से आपको मिलेगी सुबह 9 बजे, सुबह 9 बजे, नाइन ए एम, सुबह सुबह 9 बजे कल तो संडे ही है, परसों से मंडे से सुबह नौ बजे मिलेगी, यानी हम रात को अब ना करके सुबह नौ बजे किया करेंगे इस क्लास को। बेसिक से पूरा पढ़ने के लिए पेड बैच भी आप ले सकते हैं, SANDEEP12 कोड लगा के SSC कैटेगरी का पेड बैच लीजिए। नया बैच शुरू हुआ है, english मैथ्स रीजनिंग जीएस की पूरी तैयारी हो जाएगी SSC के लिए। सो प्ले स्टोर पे जाएं, Unacademy लर्नर ऐप इंस्टॉल करें, लॉग इन करें, SSC exam non technical search करके सेलेक्ट करें। ये बैनर जब आए तो यहां पर SANDEEP12 लिखकर अप्लाई के बटन दबा दें, तुरंत डिस्काउंट हो जाएगा। फिर 24 महीने पे क्लिक करें और पेमेंट जैसे भी कर सकते हैं कर लें। चलो दोस्तों, तो ये हो गई पूरी कहानी। मजा आया लाइक करके जाइएगा और शेयर जरूर कीजिएगा। मुझे पसंद आएगा कि आप लोग का सपोर्ट मिल रहा है इस परिवार को, और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करके उनको भी इनवाइट करो ताकि वो भी इस क्लास से जुड़े। बेसिक शुरू करने वाला हूं, वोकैबुलरी सिखाऊंगा, दो तीन हजार वर्ड्स रटा दूंगा, सब्सटीट्यूशन हजार के आसपास आपको याद करा दूंगा इसी चैनल पे, हजार के आसपास ईडियम्स रटा दूंगा मैं, इमेजेस और विजुअलाइज करा करा के पूरी ईडियम्स रट जाएगी इसी चैनल पे। लोगों को बुलाइए, शेयर कीजिए। मेरे मोटिवेशन के लिए जब सब्सक्राइबर्स बढ़ते जाएंगे चीजें अपने आप आपको मिलती चली जाएगी। Thank you very much for joining this session. See you tomorrow morning में एक क्लास है कल संडे को भी, चैनल है वाईफाई स्टडी, उस पर करा रहा हूं कल। बाकी रेगुलर आप यहाँ पे सुबह नौ बजे आप क्लासेस देखेंगे। Thank you very much, bye, good night.